Welcome back again friends, आपके अपने YouTube channel mastermind Sameer में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं शल्यतंत्र के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक यन्त्र प्रकरण के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यन्त्र की क्या परिभाषा होती है, क्या उनके प्रकार और संख्या होते हैं, क्या उसके गुण होते हैं, क्या दोष होते हैं, कौन कौन से कार्य यन्त्र के द्वारा होते हैं और यन्त्र के प्रकारों का हम विस्तृत वर्णन समझेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले यन्त्र की परिभाषा के बारे में। तो दोस्तों यन्त्र की परिभाषा के लिए आपको एक श्लोक याद करना है। ये श्लोक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। श्लोक है तत्र मनः शरीर बाधकराणि शल्याणि तेषाम आहरण उपायो यंत्राणि। क्या है श्लोक दोस्तों? तत्र मनः शरीर बाधकराणि शल्याणि तेषाम आहरण उपायो यंत्राणि, अर्थात मन और शरीर में बाधा उत्पन्न करने वाले पदार्थ शल्य कहलाते हैं तथा जिन उपकरणों अर्थात इंस्ट्रूमेंट के द्वारा शल्य को बाहर निकालते हैं उन्हें यंत्र कहते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो गया कि जो मन और शरीर में बाधा उत्पन्न करे ऐसे पदार्थ क्या कहलाएंगे? शल्य कहलाएंगे। और जिन इंस्ट्रूमेंट के द्वारा, जिन उपकरणों के द्वारा उस शल्य को बाहर निकालते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? यंत्र बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको एक श्लोक और याद करना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। श्लोक है सर्व शरीर बाधकरम शल्यम। क्या है दोस्तों श्लोक? सर्व शरीर बाधकरम शल्यम, अर्थात जो समस्त शरीर में बाधा उत्पन्न करते हैं उन्हें शल्य कहते हैं। तो क्या है दोस्तों इसका मतलब कि जो समस्त शरीर में बाधा उत्पन्न करते हैं उन्हें शल्य कहते हैं और ऐसे शल्यों को जिन उपकरणों के द्वारा, इंस्ट्रूमेंट के द्वारा बॉडी से बाहर निकाला जाता है उन्हें हम क्या बोलते हैं? यंत्र बोलते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं यंत्र के प्रकार और संख्या के बारे में। तो दोस्तों यंत्र 6 प्रकार के होते हैं। स्वस्तिक यंत्र, संदंश यंत्र, ताल यंत्र, नाड़ी यंत्र, शलाका यंत्र और उपयंत्र। अब दोस्तों इन 6 प्रकार के यंत्र को याद करने की एक ट्रिक है कि सस्ता नशा उपद्रव है। दोस्तों यहाँ पर हमको याद करना है कि जो सस्ता नशा होता है वह उपद्रव है, कॉम्प्लिकेशन उत्पन्न करने वाला होता है। तो हमको स से याद करना है स्वस्तिक यंत्र, अगेन स से याद करना है संदंश यंत्र, ता से याद करना है ताल यंत्र, न से याद करना है नाड़ी यंत्र, शा से याद करना है शलाका यंत्र और उपद्रव के उप से हमको याद करना है उपयंत्र। अब बात करते हैं दोस्तों यंत्र की संख्या के बारे में। तो यंत्र की संख्या 101 होती है। अब आपको इनको कैसे याद करना है, तो आपको 6 प्रकार के यंत्र के सामने सबसे पहले 2 2 2 लिख देना है।
2 लिखने के पश्चात इसके पीछे आपको क्या लिखना है, तो स्वस्तिक यंत्र जो होता है, हमने स्वस्तिक का निशान देखा है, वो कैसा होता है, चौकोर होता है, मीन्स 4। तो हमको स्वस्तिक यंत्र के 2 के पीछे 4 लिख देना है, तो स्वस्तिक यंत्र 24 प्रकार के हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करें तो संदंश यंत्र, तो संदंश के अंदर जो वर्ड है द, तो द से हमको याद करना है 2, तो यहाँ पर अगेन संदंश जो रहेंगे 2 प्रकार के रहेंगे। नेक्स्ट बात करें ताल यंत्र की, तो ताली जो होती है दोनों हाथों से बजाई जाती है, तो ताल यंत्र 2 प्रकार के रहेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं नाड़ी यंत्र की, तो दोस्तों 2 तो लिखा हुआ ही है। नाड़ी से हमें वर्ड याद करना है, नाड़ी मीन्स नन और नन का मतलब 0, तो 2 के पीछे हम 0 लिख देंगे, तो नाड़ी यंत्र 20 प्रकार के हो जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि शलाका यंत्र के आगे जो 2 लिखा हुआ है इसके आगे क्या लिखना है। तो दोस्तों स्वस्तिक, संदंश, ताल और नाड़ी यंत्र के पीछे का जो नंबर है उसको प्लस करना है और जो नंबर आएगा उसे हमें शलाका यंत्र के आगे लिखे हुए 2 के आगे लिखना है। तो दोस्तों 4 + 2 + 2 + 0 = 8, तो शलाका यंत्र के 2 के आगे हमें 8 लिख देना है, तो शलाका यंत्र 28 प्रकार के हो जाएंगे। लास्ट में बात करें तो उपयंत्र के आगे जो 2 लिखा हुआ है उसके आगे हमें 5 लिखना है, तो उपयंत्र 25 प्रकार के होते हैं, ये हमें अलग से याद कर लेना है।
अब दोस्तों हमने जो यंत्र के 6 प्रकार याद किए हैं उन्हें हम श्लोक के रूप में भी याद कर लेते हैं। आपको लिखना है तानी षट प्रकाराणि, मीन्स जो यंत्र होते हैं 6 प्रकार के होते हैं। तद्यथा जैसे, अब यहाँ से आपको 6 प्रकार के यंत्र के नाम सीक्वेंस से लिख देना है। स्वस्तिक, संदंश, ताल, नाड़ी, शलाका और उपयंत्र, और इन सबके पीछे यंत्राणी यंत्राणी जोड़ देना है। तो इस तरह से जो यंत्र के 6 प्रकार हैं उनका श्लोक भी आसानी से याद हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यंत्र के गुण, दोष और कार्य के बारे में। तो दोस्तों यंत्र के 6 गुण होते हैं, दोष 12 होते हैं और कार्य 24 होते हैं। तो दोस्तों गुण 6 हैं तो उसके दुगने 12 दोष होंगे और दोष 12 हैं तो उसके दुगने कार्य 24 होंगे। तो इस तरह से हमें याद कर लेना है कि गुण के दुगने दोष होते हैं और दोष के दुगने कार्य होते हैं।
तो दोस्तों बात करते हैं 6 गुणों के बारे में। पहला और दूसरा है समाहितानी, अर्थात जो यंत्र है वे समप्रमाण में हो, ना अधिक बड़े हों ना अधिक छोटे हों। थर्ड है खर संलक्षण मुख, अर्थात आवश्यकता के अनुसार खर अथवा मृदु मुख हो, मीन्स जो इंस्ट्रूमेंट है उसका जो हेड है वो आवश्यकता के अनुसार, रिक्वायरमेंट के अनुसार सॉलिड हो या फिर सॉफ्ट हो।
नेक्स्ट है सुदृढ़ानी मीन्स जो इंस्ट्रूमेंट है वो मजबूत होना चाहिए। नेक्स्ट है सुरूपाणी मीन्स दिखने में सुंदर होना चाहिए। नेक्स्ट है सुग्रहाणी मीन्स आसानी से ग्रहण कर सके ऐसा इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए। अब दोस्तों इन 6 गुण को याद करने की एक ट्रिक है कि सलमान खान का सॉलिड रूप है जी। हम किसी को इज्जत देते हुए, रिस्पेक्ट देते हुए बोल रहे हैं कि सलमान खान का सॉलिड रूप है, वे दिखने में बहुत सॉलिड है जी। तो सलमान के स से हमको याद करना है समाहितानी, खान के ख से याद करना है खर्ष लक्षण मुख, सॉलिड से, सॉलिड का मतलब क्या, दृढ़, तो इसको याद करना है सुदृढ़ानी, रूप से याद करना है सुरूपाणी और जी से याद करना है सुग्रहाणी। दोस्तों लास्ट के जो 3 गुण हैं उनके अंदर राइमिंग भी बन रही है, सुदृढ़ानी, सुरूपाणी, सुग्रहाणी, तो आप इनको राइमिंग के रूप में भी याद कर सकते हैं। दोस्तों आप इन 6 गुणों को श्लोक के रूप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। आपको सबसे पहला और दूसरा गुण समाहितानी लिखना है, फिर एक नया वर्ड यंत्राणी जोड़ना है, फिर उसके पश्चात 3, 4, 5 और 6 नंबर के गुण को एज it is लिखना है और लास्ट में च कार्येत वर्ड अलग से जोड़ देना है, तो यह एक श्लोक के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यंत्र के 12 दोष के बारे में। इनको याद करने के लिए आपको एक ट्रिक याद करना है, अमावस। हमको यहाँ पर ट्रिक के रूप में एक वर्ड याद करना है, अमावस। तो दोस्तों इसको कैसे याद रख सकते हैं? तो दोस्तों दोष भी एक तरह से बुराई का प्रतीक है और अमावस को भी हम बुराई के रूप में लेते हैं, तो हमको याद रख लेना है कि दोष के अंदर अमावस वाली ट्रिक लगेगी। अब इसको डिकोड करते हैं तो आपको ए से 6 दोष याद करना है, एम से 3 दोष याद करना है। तो आपको इसको कैसे याद रखना है कि ए से 6 दोष याद करना है तो 6 के हाफ कितने हो जाएंगे, 3, तो एम से 3 दोष हो जाएंगे। ए से कुछ भी नहीं है क्योंकि ऑलरेडी ए से 6 दोष बना चुके हैं, तो ए से अब दोष नहीं बनेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं तो वी से 2 दोष बनेंगे। तो दोस्तों वी जो वर्ड है वो किस तरह से लिखा जाता है, 2 लाइन को अगर हम तिरछा जोड़ दें तो वी बनता है, तो 2 लाइन को जोड़ रहे हैं तो याद कर लेना है 2 दोष इससे बनेंगे। ए से अगेन कोई भी दोष नहीं बनेगा और एस से हमको याद करना है कि इससे 1 दोष बनेगा। तो दोस्तों ए से हमें याद करना है अति दीर्घ, अति स्थूल, अति ह्रस्व, असार, अग्राही, अत्युन्नत। क्या याद करना है दोस्तों? अति दीर्घ, अति स्थूल, अति ह्रस्व, असार, अग्राही और अत्युन्नत। एम से हमें याद करना है मृदुमुख, मृदुपांशु और मृदुकील। क्या याद करना है दोस्तों? मृदुमुख, मृदुपांशु और मृदुकील।
नेक्स्ट we से हमें याद करना है विषमग्राही और वक्र, और एस से याद करना है शिथिल। तो दोस्तों इस तरह से हमें ट्रिक के अमावस वर्ड से यंत्र के 12 दोष आसानी से याद हो जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों यंत्र के 24 कार्य को याद करने की ट्रिक के बारे में। ट्रिक है दोस्तों माननी ऋचा एंड निदा BU गई A4 page पर PU exam देने। तो दोस्तों दो लड़कियां हैं ऋचा एंड निदा, जिनको हमने सम्मान देने के लिए उनके नेम के आगे माननीय लिख दिया है। तो माननीय ऋचा एंड निदा BU गई मीन्स बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी गई A4 page पर PU exam देने। हमने इस ट्रिक के अंदर माननीय ऋचा एंड निदा के आगे 1 लिख रखा है, मीन्स ये पूरी लाइन है, इसके अंदर से जो भी हम वर्ड लेंगे वो सभी एक एक बार आएंगे। BU गई के आगे 2 लिख रखा है, मीन्स B से भी 2 बनेंगे और U से भी 2 कार्य बनेंगे। A4 लिखा हुआ है, मीन्स A से 4 कार्य बनेंगे। उसी के बाद 4 के बाद 5 आता है तो P से 5 और U को V से रिप्लेस कर देंगे
और V से 6 कार्य याद करेंगे। अब दोस्तों इस ट्रिक को डिकोड करते हैं। माननी के माँ से हमें याद करना है मार्ग विशोधन, ऋचा के री से याद करना है ऋजुकरण, ऋचा के चा से याद करना है चालन, निदा के नी से याद करना है निर्घातन और निदा के दा से हमें याद करना है दारण। तो दोस्तों इस पूरी लाइन में सभी वर्ड एक एक बार आए। नेक्स्ट बात करते हैं BU गई, तो B से 2 वर्ड बनेंगे बंधन और भंजन, U से 2 वर्ड बनेंगे उन्नमन और उन्मथन। नेक्स्ट बात करें तो A से 4 कार्य याद करना है एषण, आहरण, आचूषण और आंछन। नेक्स्ट बात करें तो PU के P से हमें 5 वर्ड याद करना है। P से याद करना है पूरण, पीड़न, प्रक्षालन, प्रधमन और प्रमार्जन। आगे बात करें तो U को V से रिप्लेस करना है और V से 6 कार्य याद करना है व्यूहन, वर्तन, विवर्तन, विवरण, विकर्षण और विनमन। इस तरह से हमें यंत्र के 24 कार्य भी आसानी से याद हो जाते हैं।
अब दोस्तों विस्तृत रूप में यंत्र को पढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्वस्तिक यंत्र की। तो दोस्तों इसके लिए हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि स्वस्तिक यंत्र 24 प्रकार के होते हैं, संख्या में 24 होते हैं। स्क्रीन के ऊपर आपको डायग्राम भी दिख रहा होगा। स्वस्तिक यंत्र इस तरह से दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं इनके प्रकार की। तो दोस्तों स्वस्तिक यंत्र दो प्रकार का होता है, पशुमुखी और पक्षीमुखी, जिसके अंदर पशुमुखी 9 प्रकार के और पक्षीमुखी 15 प्रकार के होते हैं। आगे बात करें तो स्वस्तिक यंत्र का जो प्रमाण होता है, जो लंबाई होती है वो 18 अंगुल होती है।
और स्वस्तिक यंत्र का उपयोग अस्थिगत शल्य और अन्य स्थान स्थित शल्य को बाहर निकालने में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों स्वस्तिक यंत्र को अस्थि के अंदर फंसे हुए शल्य को बाहर निकालने के लिए यूज़ किया जाता है।
अब बात करते हैं दोस्तों संदंश यंत्र की। तो संदंश यंत्र आपको डायग्राम के अंदर दिख रहा होगा, इस तरह का संदंश यंत्र दिखाई देता है। अब बात करते हैं इसके प्रकार की। तो इसके दो प्रकार होते हैं, सनिग्रह और अनिग्रह। अब बात करते हैं इसकी प्रमाण की या फिर लंबाई की, तो वो होती है 16 अंगुल। तो दोस्तों हमने याद कर लिया कि संदंश यंत्र दो टाइप के हैं, दो प्रकार के हैं, सन्निग्रह और अनिग्रह। प्रमाण और लंबाई 16 अंगुल है। अब बात करते हैं कि यह कहाँ कहाँ उपयोग में आता है। तो त्वचा, मांस, सीरा, स्नायु आदि से शल्य को बाहर निकालने में प्रयुक्त होता है तथा नेत्र स्थित केश अर्थात आँखों के अंदर जो बाल होते हैं, जो हेयर होते हैं, उनको निकालने में तथा नेत्रगत सूक्ष्म शल्य, अगर आँख से रिलेटेड अगर कोई भी शल्य आँख के अंदर चला जाता है तो उसको निकालने में भी संदंश यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों ताल यंत्र की। तो ताली दो हाथ से बजाई जाती है। तो ताल यंत्र की संख्या 2 होती है, जिसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। दोस्तों डायग्राम में आपको दिख रहा होगा ताल यंत्र इस तरह से दिखाई देता है। अब बात करते हैं ताल यंत्र के प्रकार के बारे में। तो ताल यंत्र भी दो प्रकार के होते हैं, एक तालक और द्वितालक। तो दोस्तों ताल यंत्र के कितने टाइप हो गए? दो टाइप हो गए, एक तालक और द्वितालक। अब बात करते हैं ताल यंत्र के प्रमाण के बारे में। तो इसका प्रमाण 12 अंगुल होता है। तो दोस्तों इसका प्रमाण कितना होता है? 12 अंगुल। यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है कि स्वस्तिक यंत्र के अंदर 18 अंगुल प्रमाण था, उसी तरह संदंश यंत्र के अंदर 16 अंगुल प्रमाण था और ताल यंत्र के अंदर 12 अंगुल प्रमाण है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि जो प्रमाण है वो घटते क्रम में आ रहा है, तो आपको घटते क्रम में इसको याद कर लेना है। अब बात करते हैं दोस्तों ताल यंत्र के उपयोग के बारे में। तो ताल यंत्र का उपयोग कर्ण, नासा और नाड़ीगत शल्य को निकालने में प्रयोग किया जाता है। तो ताल यंत्र का कहाँ प्रयोग किया जाता है दोस्तों? कर्ण, नासा और नाड़ीगत शल्य को निकालने में प्रयोग किया जाता है।
आगे बात करते हैं दोस्तों नाड़ी यंत्र के बारे में। तो नाड़ी यंत्र की संख्या 20 होती है, जिसके लिए हम आगे ऑलरेडी ट्रिक के रूप में इसको याद कर चुके हैं। नेक्स्ट बात करें तो नाड़ी यंत्र 12 प्रकार के होते हैं।
अगली बात करें तो इसके प्रमाण की, तो स्रोतस के मुख के अनुसार इसकी चौड़ाई होना चाहिए और आवश्यकता के अनुसार लंबाई होना चाहिए। तो जहाँ पर हम नाड़ी यंत्र को यूज़ करते हैं उस स्रोतस के मुख के अकॉर्डिंग इसकी चौड़ाई होनी चाहिए और आवश्यकता के अनुसार इसकी लंबाई होना चाहिए। अब बात करते हैं इसके उपयोग की, तो भिन्न भिन्न स्थानों पर इसका भिन्न भिन्न उपयोग होता है, अलग अलग स्थानों पर इसका अलग अलग उपयोग होता है। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, स्रोतस शल्य निकालने में, नासा कर्ण में औषध पूर्ण करने में, तो दोस्तों स्रोतस में अगर शल्य पहुंच जाता है तो उस शल्य को निकालने के लिए, तथा नासा और कर्ण में, नाक में और कान के अंदर अगर हमें औषधि डालना है, औषधि का पूर्ण करना है, तो वहाँ पर भी नाड़ी यंत्र का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों शलाका यंत्र की। शलाका यंत्र की संख्या 28 होती है, जिसको हम ट्रिक के रूप में आगे याद कर चुके हैं। अब बात करते हैं शलाका यंत्र के प्रकार के बारे में, तो शलाका यंत्र के प्रकार 12 होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके प्रमाण की, तो इसका प्रमाण आवश्यकता अनुसार लिया जाता है और प्रायः 6 से 8 अंगुल के रूप में ले सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं इसके उपयोग की, तो इसका प्रयोग एषण कर्म के लिए किया जाता है। एषण कर्म के लिए शलाका यंत्र का प्रयोग किया जाता है, मीन्स प्रोब के रूप में इसको यूज में लिया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों उपयंत्र के बारे में। उपयंत्र की संख्या 25 होती है। यह यंत्र का 6 प्रकार है। यदि उपरोक्त 5 यंत्र उपस्थित नहीं है और शल्य कर्म आवश्यक है तो ऐसी स्थिति में उपयंत्र का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों अगर इमरजेंसी की कंडीशन बन रही है जहां पर हमारे पास स्वस्तिक, संदंश, ताल, नाड़ी और शलाका यंत्र उपस्थित नहीं है तो ऐसी कंडीशन में उपयंत्र का प्रयोग करने का निर्देश किया गया है। यहाँ पर एक विशेष बात हमको ध्यान रखना है कि वाग्भट के द्वारा उपयंत्र की संख्या 19 मानी गई है। तो दोस्तों सुश्रुत ने उपयंत्र की संख्या 25 बताई है जो हम याद कर चुके हैं, और यहाँ पर एक स्पेसिफिक याद रख लेना है कि वाग्भट के द्वारा उपयंत्र की संख्या 19 मानी है। दोस्तों आप इन सब यंत्रों के लिए एक चार्ट फॉर्म कर लीजिए, जैसा मैंने स्क्रीन के ऊपर शो कर रखा है। नेम का अलग कॉलम बना लें, फिर नंबर का अलग कॉलम बना लें, फिर इनके क्या क्या टाइप्स होते हैं उसका कॉलम बना लें, और लास्ट में प्रमाण के रूप में इसका कॉलम बना लें, तो आपको इजीली ये याद हो जाएंगे। साथ में उपयोग आप अलग से याद कर लें। लास्ट में बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की। तो दोस्तों आपको याद करना है कि प्रधानतम यंत्र हस्त को बोला गया है। अब क्यों बोला गया है? क्योंकि दोस्तों हाथ के द्वारा ही विभिन्न प्रकार के यंत्रों को पकड़कर हम चिकित्सा कर्म कर सकते हैं। अगर हाथ नहीं होंगे तो किसी भी तरह से हम यंत्र को नहीं पकड़ पाएंगे और चिकित्सा कर्म नहीं कर पाएंगे। इसलिए हमारे आचार्यों ने प्रधानतम यंत्र हस्त को माना है।
तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और जिसने भी अभी तक mastermindsameer को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.